नमश्कर इन खबर में आप सभी का स्वागत है अगले महीने यानि सितंबर एक से रोजमर्रा से जुड़े कई बदलाव होने जा रहे हैं और सबसे बड़ी बात कि इसका असर सीधे आपकी जेप पर पड़ेगा EPF से लेकर चेक क्लियरिंग तक के नियम, ब्यास, LPG नियम, कार ड्राइविंग और गूगल की सर्फिसेज पर होने जा रहा है बदलाव आये जानते हैं इन बदलाव के बारे में वो कौन से बदलाव हैं जो आपकी रोजमर्रा की जिन्दगी को प्रिभावित करने वाले हैं सबसे पहले एक सितंबर से आपका यूनिवर्सल एकाउंट नम्मर यूए एन आपके आधार कार्ट से लिंग नहीं हुआ है तो एमप्लोयर आपके प्रॉविडेंट फंड यानि पी एफ एकाउंट में क्रेडिट नहीं कर सकेंगे करमचारी भविश्य नीदी संगठन ईपी एफों ने ईपी एफ खात अधार को को एक सितंबर दुजार एक किस से पहले आधार यूए एन नम्मर लिंक करवाना अनिवारे कर दिया है इसके अलावा अगर आप भी चेक से पेमिंट करते हैं तो ये बदलाव आपके लिए जानना ज़रूरी है एक सितंबर से 50,000 रुपए से अधिक का चेक जारी करना आपको परिशानी में डाल सकता है दरसल बैंकों ने अब पॉजिटिव पेस सिस्टम को लागू करना शुरू करती है ज्यातर बैंक एक सितंबर से PPS को लागू करने जा रहे हैं एक सिस पैंक अगले महीने से पॉजिटिव पेस सिस्टम के शुरूआत कर रहा है एक सितंबर से LPG सिलेंडरों की कीमत और मिलने के समय दोनों में बदलाव आएगा बता दें कि हर महीने की पहली तारीक को घरेलू रसोईस गैस और कमर्शियल सिलेंडर की नई कीमते तै की जाती है वहीं धारा नौला गैस सर्विस की और से गैस वितरन का समय बदल जाएगा नगर समय ग्रामिन शेत्रों में गैस पार्टने के समय में बदलाव किया गया है वहीं पंजाब नेशनल बैंक के ग्रहकों को अगले महीने से जोरदार जटका लगने वाला है दरसल पंजाब नेशनल बैंक ने 1 सितंबर 2020 से बचट खाते में जमापर ब्यास दर में कटोती करने वाला है यह जानकारी बैंक की आधिकारिक वेबसाइट से मिली है बैंक ने बचट खातों पर ब्यास दरें सालाना 3 फीजदी से घटा कर 2.9 फीजदी करने का फैसला किया है बैंक के इस फैसले का असर नए और पुराने दोनों ग्रहकों पर पड़ेगा बात कर लेते कार इंशोरेंस वालों को क्या फर्क पड़ेगा मदरा साइकोट ने फैसला सुनाया है कि जब भी कोई नया वाहन बिकेगा तो उसका बंपर टू बंपर इंशोरेंस अनिवारे होना चाहिए यह इंशोरेंस पांस साल की अवदी के लिए ड्राइवर पैसेंजर और वाहन के मालिक को कवर करने वाले इंशोरेंस के अतिरिक्त होगा बता दे कि बंपर टू बंपर इंशोरेंस में वाहन के उन हिस्सों को भी कवर मिलेगा जिन में आमतोर पर बीमा कंपनियां कवर नहीं देती है OTT प्लैटफॉर्म का सब्सक्रिप्शन खरीदना आप महंगा पढ़ने वाला है भारत में OTT प्लैटफॉर्म डिजनी प्लस होटसार का सब्सक्रिप्शन 1 सितंबर 2020 से महंगा हो जाएगा इसके बाद यूजर्स को बेस प्लैन के लिए 399 रुपे की जगा 499 रुपे देने होंगे दूशे शब्दों में कहें तो यूजर्स को 100 रुपे ज्यादा बुक्तान करना होगा इसके लावा 899 रुपे में यूजर्स दो फोन में एप चला पाएंगे साथ ही सब्सक्रिप्शन प्लान में HD क्वालिटी मिलती है इसके लावा 1499 रुपे में 4 स्क्रिन पर एप को इस्तेमाल कर सकेंगे एमेजन लॉजिस्टिक कॉस्ट में भी बढ़ोतरी होने वाली है एमेजन डीजल और पेट्रोल की कीमत बढ़ने से लॉजिस्टिक कॉस्ट में इजाफा कर सकती है इससे 1 सितंबर 2021 से एमेजन से समान मंगाना मेंगा हो सकता है ऐसे में 500 ग्राम के पैकेज के लिए 58 रुपे देने पड़ सकते हैं वहीं रीजनल कॉस्ट 36.50 रुपे होगी कई आप ऐसी होंगे जिन पर रोक लगने वाली है गूगल की नई पॉलिसी 1 सितंबर 2021 से लागू हो रही है इसके तैट फेट कंटेंट को प्रोमोट करने वाले एपस 1 सितंबर से प्रतिबंदित कर दे जाएंगे गूगल ने अपने ब्लॉग पोस्ट में बताया है कि एप डेवलेपर्स की और से लंबे समय से इस्तेमाल नहीं किये जारे एपस को ब्लॉग कर दिया जाएगा दरसल गूगल प्ले स्टोर के नियमों को पहले से ज्यादा सक्त हिया जा रहा है वहीं गूगल ड्राइफ यूजर्स को 13 सितंबर को नया सिक्यूरिटी अपडेट मिलेगा जिसका इस्तेमाल वो पहले के मुगाबले करके ज्यादा सुरक्षिन महसूस कर सकेंगे ऐसी तमाम अपडेट्स के लिए बने रही है इन खबर के साथ इनकबर चानल को सब्सक्राइब करें